पूरु मुख्यमंत्री अखिले शादव गुरुवार को लखीमपूर खीरी पहुचे जहां पर उन्होंने गोकरनात में राज्यसवा सांसद रवी परकाश वर्मा की पुत्री के आशिरवाज समारों में शामिल हुए इस दोरान उन्होंने मेडिया से बात करते हुए कहा कि भारती जन्ता पार्टी के लोग अपने स्वार्थ के लिए ऐसा काला कानून लाए हैं जो भेदवाओ करता है और पूरे देश को उलजाने का काम किया है आरोप है कि भारती जन्ता पार्टी के लोग एक दूसरे को और आज यही भारते जंता पाटी के लोग केवल अपने रादनेते एक स्वार्थ के लिए के राजनीद में उनकी कुर्सी न छीनी जाए वो ऐसा काला कानून लाए हैं जो भेदवाव करता है हमारा संविदान कहता है कि हम भेदवाव किसी से न जात के अधार पर करेंगे न धर्म के अधार पर करेंगे न रीजन के अधार पर करेंगे जो हमारी प्रस्तावना थी उस प्रस्तावना के खिलाफ आज ये सरकार काम कर रही है पूरे देश को उल्जा दिया है इन्होंने पूरे देश में अंदुलन हो रहा है नौर्थ इस्ट के लोग क्या मांग रहे है और हमारे उत्तर भारत के लोग दच्छिर भारत के लोग सब को इन्होंने पूरा का पूरा घेर लिया है और पूरा का पूरा बढ़वारा कर दिया है ये बांट करके राजनीत करना चाहते हैं भारती जन्ता पार्टी के लोग भारती जन्ता पार्टी की सरकार डरा के राजनीत कर रही है भारती जंता बार्टी नफरत फैला करके रादनीत कर रही है कभी जातियों के बीश नफरत कभी धरम के लेकर के नफरत मैं समझाओं आज के दिन अगर आप देख रहे होंगे पूरा देश जाग गया है समझ गया है इनकी चाल को इसलिए पूरा देश सड़कों पर है